Hello everyone, welcome to Seepika Social Science Classes. So dear students, today we'll start our new chapter, that is chapter number 2 of history, Socialism in Europe and The Russian Revolution. This is the most awaited chapter, क्योंकि History के चैप्टर्स में आपको लगता है बड़े डिफ़िकल्ट चैप्टर्स हैं। तो अगर आप इस चैप्टर को प्रॉपरली सुनेंगे और इसकी सारी वीडियोस देखेंगे और डिफरेंट कंसेप्ट्स को रिलेट करके चलेंगे तो this chapter will be quite easy for you, और आप इस चैप्टर को रीड करके दूसरों को भी आसानी से सम-, समझा सकेंगे। तो आपने इस चैप्टर को बिल्कुल स्टार्टिंग से समझना है, ताकि इसका History में अगर हम कोई भी कॉन्सेप्ट को मिस करते हैं तो History को समझना मुश्किल हो जाता है। पर अगर हम इसके बैकग्राउंड से इसको रिलेट करके चलें, सिस्टमेटिक वे से, अ, देखते हुए चलें, सारे फैक्ट्स को लेके चलेंगे, तो ये चैप्टर भी आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का chapter Socialism in Europe and The Russian Revolution. देखिए स्टूडेंट्स, मैंने इस चैप्टर को टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, Socialism in Europe and The Russian Revolution. Both are interconnected, पर मैंने दोनों टर्म्स को अलग-अलग लिखा है ताकि हम उसको आसानी से अंडरस्टैंड कर सकें। अब Socialism In Europe में दो वर्ड्स हैं, एक तो सोशलिज्म, देखिए मैंने इसको अलग-अलग स्प्लिट करके भी लिखा है, एक सोशलिज्म है और दूसरा आपका वर्ड है यूरोप। अब सोशलिज्म क्या होता है, सोशलिज्म कैसे स्टार्ट हुआ, किसने स्टार्ट किया, क्या उसका रिलेशन था, वो हम डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट, यह आपका एक तरह से मैं इंट्रोडक्शन दे रही हूँ कि इस चैप्टर में आप क्या डिस्कस करने वाले हैं, कौन से बेसिक कंसेप्ट हैं, तो वो थोड़ा सा मैं समझाऊंगी अभी आपको पहले, फिर चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो हमारा टॉपिक होगा फर्स्ट। तो सोशलिज्म मतलब देखो आप एक तो ध्यान से चीज़ देखिए, सोशलिज्म में I S M जुड़ा हुआ है, इज़म, जैसे कैपिटलिज्म है, नाजिज्म है, नेशनलिज्म है, इसमें I S M मतलब जुड़ जाता है। I S M किसको क्लासीफाई करता है? I S M का मतलब है कोई भी आइडियोलॉजी। तो यहाँ पर हम सोशलिज्म आइडियोलॉजी को डिस्कस करेंगे कि सोसाइटी सोशलिज्म की जो आइज, अ, क्या आइडियोलॉजी है, क्या उसका बैकग्राउंड है, कैसे ये स्टार्ट हुआ, किसने इसको स्टार्ट किया और क्या-क्या मेजर चेंजेस हुए यूरोप में सोशलिज्म के कारण। अब सोशलिज्म का अगर मैं बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करूँ तो सोशलिज्म क्या है? वो सोशलिज्म है इक्वालिटी पर फोकस करना, मतलब सोसाइटी में जितने भी पर्सनस हैं सबको इक्वालिटी मिले, चाहे वो, अ, किसी भी चीज़ में, मतलब सारे रिसोर्सेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए हर पर्सन पे। तो सोशलिज्म इसके ऊपर एम्फसाइज करता है, मीन्स जो पीछे रह गया उसे भी आगे लेके चलिए। और अगर हम कैपिटलिज्म की बात करें, कैपिटलिज्म, अ, मतलब मैं कैपिटलिज्म से इसको रिलेट कर रही हूँ ताकि आपको सोशलिज्म आसानी से समझ आ जाए। कैपिटलिज्म लेके चलता है, पोटेंशियल पर फोकस करता है। पोटेंशियल मतलब if you if you people are rich, अगर आप रिच हो तो आपने सुना होगा रिच और रिच रिच जो पर्सन है, अमीर पर्सन है, वो और पैसे से और पैसा कमाता है, या जिसके पास स्किल्स हैं, जिसके पास नॉलेज है, वो अपने नॉलेज के बिहाफ पर और आगे निकल सकता है दूसरे लोगों से, या अपने पैसे के बिहाफ पर लोगों से आगे निकल सकता है, या अपने स्किल्स के अकॉर्डिंग वो इतना मेहनत करके सोसाइटी में अपना नाम कमा सकता है। तो कैपिटलिज्म है वो पोटेंशियल पे फोकस करता है, पर सोशलिज्म क्या लेके चलता है? इक्वालिटी, कि आप आगे नहीं निकलो, आप अपने पोटेंशियल अगर है तो आप आगे बढ़ रहे हैं, तो अगर जो पीछे रह गए आपको उनको भी साथ लेके चलना है। तो ये है सोशलिज्म में और कैपिटलिज्म में डिफरेंस। सो दोबारा बता देती हूँ, कैपिटलिज्म है वो पोटेंशियल पर फोकस करता है कि अगर आप रिच हो, अगर आप आपके अंदर किसी चीज़ का पोटेंशियल है तो आप उसे जो रेस है उसमें आगे निकल सकते हैं। और जो सोशलिज्म है वो इक्वालिटी पर फोकस करती है, उसके लिए सब पर्सन इक्वल होते हैं और जो पीछे रह गया उसे भी आप आगे लेकर चलेंगे, ये नहीं कि अपने पोटेंशियल के अकॉर्डिंग आप खुद आगे बढ़ जाएं और सोसाइटी को पीछे छोड़ दें। तो सोशलिज्म से जुड़े हुए सारे फैक्ट हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे आगे आने वाली वीडियोस में, तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि सोशलिज्म बेटर है या नहीं है या कैपिटलिज्म बेटर है। ठीक है, अब इसका दूसरा पार्ट है हमारा Russian Revolution. Russian Revolution में अब Russian Revolution जो है वो भी एक तरह से यूरोप का एक पार्ट है, ठीक है, यूरोप का हिस्सा ही है। अब सोशलिज्म की आइडियोलॉजी का रशिया में जो रिवॉल्ट हुआ उस पर क्या इम्पैक्ट हुआ वो हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि यूरोप में जब सोशलिज्म शुरू हुआ था उसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट कहाँ पर पड़ा था? रशिया में पड़ा था। Russia is a part of Europe. Socialism की आइडियोलॉजी का रशिया में क्या इम्पैक्ट पड़ा था उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। What is the relation between Russia and socialism. अब इसमें इस चैप्टर में जो कार्ल मार्क्स का जो रोल था वो बड़ा प्रोमिनेंट रोल था। कार्ल मार्क्स ऐसा बंदा था, ऐसा पर्सन था जो सोशलिज्म को लेके आया था और जिसने कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी के अगेंस्ट सोशलिज्म की आइडियोलॉजी को खड़ा किया, उसके पिलर्स को डेवलप किया। तो कार्ल मार्क्स का इम्पोर्टेंट रोल है सोशलिज्म की आइडियोलॉजी के पीछे। और इस चैप्टर में और हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं बैकग्राउंड क्या था, क्योंकि अब हम Russian Revolution की बात करेंगे, क्योंकि रेवोल्यूशन हुआ कहाँ था, रशिया में हुआ था। तो सारे रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड हो जाएंगे, रशिया से। तो इसका क्या बैकग्राउंड रहा, और आफ्टर that 1905 में रेवोल्यूशन क्या हुआ, फिर फरवरी में जो रेवोल्यूशन हुआ, अक्टूबर रेवोल्यूशन, और रशिया आफ्टर रेवोल्यूशन क्या बना, यूएसएसआर का पार्ट बन, यूएसएसआर बन गया था रशिया रेवोल्यूशन के बाद, जिसके जो लीडर थे वो व्लादिमीर लेनिन थे। उसके बाद स्टालिन, और जब स्टालिन के अंडर आया रशिया तो रशिया की क्या सिचुएशन हुई, वो सारा हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं अपना first topic, that is about age of social change. Age of social change मतलब सोसाइटी में कैसे कैसे चेंजेस आए। तो अब चैप्टर को हम बैकग्राउंड से स्टार्ट करेंगे। जैसे अभी मैंने बैकग्राउंड कहाँ से रिलेट होगा हमारा, फ्रेंच रेवोल्यूशन से। मतलब हमें इतना पीछे जाना पड़ेगा, हमें अपने जो पिछला चैप्टर हमने History का जिन बच्चों ने पढ़ा होगा उन्हें याद होगा कि उन्होंने फ्रेंच रेवोल्यूशन में क्या-क्या पढ़ा था, कि क्या थ्री स्टेट्स के लोग होते हैं वो इतना संघर्ष करते हैं और इतना स्ट्रगल करने के बाद वो राजा को हटाकर वहाँ पर डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करते हैं। डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश हो जाती है, फिर नेपोलियन आ जाता है, फिर दोबारा से मोनार्की रूल, अ, रिस्टोर हो जाता है। तो काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं सोसाइटी में, चाहे वो, अ, मतलब लोगों ने उन चेंजेस को बड़ी, अ, रेडिकल तरीके से लाया है कि राजा को हटा के राजा को, अ, फांसी की सज़ा दी या रानी को फांसी की सज़ा दी, उसके बाद ये चेंजेस आए हैं। तो कहीं ना कहीं फ्रेंच रेवोल्यूशन से लोगों को ये समझ आ गया था कि अगर राजा हमारे साथ गलत तरीके से, अ, पॉलिसीज़ बनाता है या लोगों के फेवर में काम नहीं करता, तो वहाँ हम राजा को हटा, हटा के एक डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश कर सकते हैं। चाहे वो बाद में दोबारा से मोनार्की रिस्टोर हो गई थी, पर लोगों को समझ में आ गई थी बात कि डेमोक्रेटिक अगर कंट्री बनती है तो उससे हमें ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अब वो आइडियाज़ जो थे फ्रेंच रेवोल्यूशन से जो हमें मिले, अब फ्रेंच रेवोल्यूशन से जो आइडिया मिले थे उसने एक चिंगारी दे दी थी बदलाव को कि बदलाव आना चाहिए अब सोसाइटी में। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन को हम समझ गए थे। अगर जिन बच्चों ने फ्रेंच रेवोल्यूशन को आसानी से समझा था तो वो सोशलिज्म को भी आसानी से समझ पाएँगे, क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन में रेवोल्यूशन किया गया था। रेवोल्यूशन हम किस कब करते हैं, किसी चीज़ के अगेंस्ट में करते हैं। तो लोग वहाँ पर राजा की पॉलिसीज़ के अगेंस्ट में थे, तो उन्होंने डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करने की कोशिश की। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जब उन्होंने एस्टैब्लिश की तो वहाँ पर कौन से आइडियाज़ इलेबोरेट हुए, वहाँ पर आइडियाज़ इलेबोरेट हुए liberty, equality and democratic right. Liberty मतलब you people are liberals, you have right to vote और एक्सप्रेस your views. वहाँ पर आपको आज़ादी है कहीं भी मूव करने की, अपने, अ, ओपिनियंस को एक्सप्रेस करने की। इक्वालिटी मतलब आप सबको इक्वालिटी मिले हर रिसोर्स पर, कंट्री के हर रिसोर्स पर आपका हक है। और डेमोक्रेटिक राइट यहाँ पर आ जाएगा, आपको वोटिंग राइट मिले, पॉलिटिकल राइट्स मिले। तो ये आइडियाज़ जो थे फ्रेंच रेवोल्यूशन से जनरेट हुए थे। अब आप देखिए किसी एक रेवोल्यूशन से जो आइडियाज़ जनरेट हुए उसका इम्पैक्ट किस पर पड़ा, दूसरी सोसाइटीज़ पर पड़ा। तो these ideas of French Revolution created a possibility of change in the society. ये फ्रेंच रेवोल्यूशन के जो आइडियाज़ थे उससे पॉसिबिलिटी एक जनरेट हो गई कि हम भी अपनी सोसाइटी में ये चेंजेस कर सकते हैं। देखिए अगर हम मान लो अपना एग्जाम्पल लें, अगर हमारे सामने एक पर्सन है जो हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स ले रहा है, तो हमारे सामने पॉसिबिलिटी है कि वो ले सकता है तो हम क्यों नहीं। तो जब हम अपने सामने ग्रोइंग किसी चीज़ को देखते हैं कि वो आगे बढ़ रहा है तो हम क्यों नहीं बढ़ सकते, तो देखा देखी में वो चीज़ हम अपने अंदर भी ले आते हैं, हम उसको अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा ही यहाँ पर हुआ था। जब फ्रेंच रेवोल्यूशन देखा, फ्रांस में ऐसे ऐसे चेंजेस आए हैं, तो बाकी कंट्रीज़ के लोगों ने सोचा कि हमारी कंट्री में हम ऐसे चेंजेस क्यों नहीं ला सकते। तो ideas of French Revolution created a possibility of change. तो फ्रेंच रेवोल्यूशन के आइडिया से एक पॉसिबिलिटी जनरेट हुई कि अब सोसाइटी में चेंज लाया जा सकता है। तो लोगों ने डिस्कस किया कि हम भी अपनी कंट्री में लिबर्टी, इक्वालिटी और डेमोक्रेटिक जो राइट्स हैं वो अपनी कंट्री में अप्लाई कर सकते हैं ताकि हमारी सोसाइटी में भी चेंजेस आएँ, हम भी उसको एंजॉय कर सकें। तो अब लोगों को समझ में आ, आ चुकी थी ये बात कि रेवोल्यूशन से हम अपनी कंट्री में बदलाव ला सकते हैं। तो लोगों ने डिस्कस करना शुरू किया, people started discussing the possibility for change. अब लोगों ने डिस्कस करना शुरू किया कि नहीं, अब हम कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे जिससे हमारे यूरोप में, हमारे सोसाइटी में चेंज आ सके और हमारे को हमारे राइट्स मिल सके। बट इतना सब होने के बाद, मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन के आइडियाज़ लेने के बाद, लिबर्टी, इक्वालिटी, डेमोक्रेटिक राइट्स, लोगों ने सोचा अब चेंजेस होने चाहिए, तो वो चेंजेस की डिमांड करने लग गए। क्योंकि जब तक आपको किसी चीज़ के बारे में पता नहीं होता, मतलब आपको पता नहीं है कि आज़ादी क्या चीज़ होती है, ये इक्वालिटी क्या चीज़ होती है, आपको लगता है कि हमें किसी के अंडर रह के हमने पूरी ज़िंदगी ज़िंदगी निकालनी है, तब तक आप उसके, अगर आपको नहीं पता होगा तो आप किसी पर्सन के अंडर रह के पूरी ज़िंदगी निकाल दोगे। पर अगर आपको पता चल जाए कि इक्वालिटी ये चीज़ होती है और इसको ऐसे हासिल किया जाता है, तो आप उसकी डिमांड भी करेंगे कि हमें भी इक्वालिटी चाहिए। ठीक है, जब आपको किसी चीज़ के बारे में पता चल जाता है तो आप उस चीज़ की डिमांड करना स्टार्ट कर देते हैं कि नहीं, हम अगर उन लोगों ने ऐसा किया है तो हम भी ये चीज़ अपनी कंट्री में अप्लाई कर सकते हैं, हम भी अपनी सोसाइटी में ऐसे चेंजेस ला सकते हैं। तो people started discussing the possibility for change. पर इसमें एक प्रॉब्लम ये भी थी, not everyone in Europe wanted a complete transformation of society. अब जो चेंजेस थे, लोग चेंज तो जाते थे, पर हर पर्सन का चेंज को अप्लाई करने का तरीका अलग अलग था। मीन्स क्या अप्लाई करने का तरीका था कि चेंजेस चाहिए तो सही सोसाइटी में, पर कैसे होने चाहिए चेंजेस, इसके लिए भी सब लोगों के विचार अलग अलग थे। मीन्स सब वांटेड ग्रेजुअल चेंज, मीन्स कुछ लोग चाहते थे कि धीरे धीरे चेंजेस हो सोसाइटी में, एकदम से सोसाइटी चेंज ना हो जाए। कि जैसे मान लो राजा वर्क कर रहा है, राजा के अंडर लोग काम कर रहे हैं, ये नहीं है कि एकदम से राजा को हटा दिया, उसको फांसी की सज़ा सुना दी और देश में डेमोक्रेटिक रूल अप्लाई हो गया। नहीं, वो चाहते थे सोसाइटी में धीरे धीरे चेंजेस हुए। Whereas some wanted the changes radically, और कुछ ये चाहते थे रातों रात राजा को मारो, काम ख़त्म करो उसका, सारी जो रिसोर्सेज हैं इक्वली लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एस्टेब्लिश हो जाए, मतलब एक दिन में ऐसा काम हो जाए। वो रेडिकली काम चाहते थे। मतलब कुछ लोग चाहते थे चेंजेस स्लो होने चाहिए, मतलब एकदम से चेंजेस नहीं आने चाहिए, स्लो स्लो करके चेंजेस आने चाहिए, और कुछ चाहते थे एकदम से चेंजेस आए। तो सबके व्यूज़ जो थे चेंजेस के अकॉर्डिंगली, चेंजेस लाने के अकॉर्डिंगली अलग अलग थे। कुछ जल्दी चाहते थे, स्पीडली चाहते थे, कुछ ग्रेजुअली धीरे धीरे चाहते थे। तो so we can say that there were different political tradition. तो डिफरेंट पॉलिटिकल ट्रेडिशन हो गए, जैसे कुछ Conservatives हो गए जो चाहते थे धीरे धीरे चेंजेस आए, Radicals थे वो चाहते थे जल्दी जल्दी चेंजेस आए, Liberals जो थे वो आज़ाद ख्यालों के थे कि आज़ादी, सब चीज़ों में हमें आज़ादी मिले। तो ये ये डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ थे, Conservatives, Liberals, Radicals. इन सब के बारे में डिटेल में हमने नेक्स्ट वाले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि इन टॉपिक्स के ऊपर आपका क्वेश्चन बनता है कि what are their, what are Conservatives, what are their ideas, what are their ideologies, या who were Liberals, what are their ideas. तो इसके ऊपर थ्री मार्क्स का या फाइव मार्क्स का क्वेश्चन डायरेक्ट बनता है। इसके बारे में डिस्कस मैं आपको नेक्स्ट वाली वीडियो में करूंगी डिटेल में कि क्या-क्या इनके आइडियाज़ थे और ये किस बेसिक प्रिंसिपल पर स्ट्रेस करते थे, जोर देते थे। तो the different political tradition played a very important role in influencing the change in the history of Europe and world. अब यूरोप में जो जो चेंजेस होने थे उन चेंजेस पर इन लोगों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया इन लोगों ने कि कंजर्वेटिव क्या चाहते थे, लिबरल, क्योंकि ये लोग ही सोसाइटी को चेंज करने वाले हैं। अब ये कैसे चेंज चाहते हैं वो इन लोगों पे डिपेंड करता है। तो उन चेंजेस के बारे में हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट वाले वीडियो में। I hope आपको इस वाले लेक्चर में क्लियर हो गया होगा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से जो आइडियाज़ मिले थे उनका यूरोप के लोगों पर क्या इम्पैक्ट पड़ा और यूरोप के लोग उससे इन्फ्लुएंस होकर अपने सोसाइटी में क्या-क्या चेंजेस चाहते थे। तो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वाला लेक्चर में about conservative, liberals and radicals. Thank you.